दोस्तों, जितेंद्र हेमा मालिनी भले ही शादी नहीं कर सके, परंतु उनके रिश्ते आज भी एक सच्चे दोस्त की तरह बने हुए हैं, जो बहुत ही गर्व की बात कही जा सकती है। जितेंद्र की पत्नी shobha kapoor भी इस हेतु बधाई के पात्र है। वहीं dharmendra की भी तारीफ करना बनता है कि उन्होंने hema malini को कभी जितेंद्र के साथ फिल्में करने से नहीं रोका, बल्कि खुद भी जितेंद्र के साथ फिल्में कर एक अच्छे अभिनेता होने का प्रमाण दिया। जितेंद्र की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है, क्योंकि उन्होंने ऐसे वक्त को भी सकारात्मक सोच के साथ हंसते मुस्कुराते गुजार दिया और आज 80 साल की उम्र में भी अपने चेहरे पर मुस्कान बिखेरे हुए हैं। आज के युवाओं को इस बात के लिए जितेंद्र से प्रेरणा लेनी चाहिए। इस वीडियो में दी गई सभी जानकारी इंटरनेट आधारित जानकारी है, जिसका 100% सही होने का हम दावा नहीं करते हैं। शादी से पूर्व जितेंद्र ने hema malini के साथ वारिस, गहरी चाल, भाई हो तो ऐसा, दुल्हन, गरम मसाला जैसी फिल्मों में काम किया। उन्नीस सौ उनहत्तर में आई वारिस फिल्म में जितेंद्र और hema malini की जोड़ी पहली बार नजर आई थी। गरम मसाला जो कॉमेडियन महमूद की फिल्म थी, इस फिल्म में दोनों विशेष भूमिका में नजर आए थे। उन्नीस सौ चौहत्तर में आई दुल्हन फिल्म से जितेंद्र और hema malini की नजदीकियां बढ़ी। इसी फिल्म की शूटिंग के दौरान दोनों ने शादी करने का फैसला भी लिया। बड़ी ही नाटकीय घटनाक्रमों के बाद जितेंद्र ने shobha kapoor से और hema malini ने दो बच्चों के पिता dharmendra से शादी करने का फैसला किया, लेकिन बावजूद इसके दोनों ने फिल्मों में काम करना नहीं छोड़ा। ताजुब की बात तो यह रही कि कई फिल्मों में तो जितेंद्र, hema malini और dharmendra एक साथ नजर आए, जो jeetendra shobha kapoor, hema malini और dharmendra की खुली मानसिकता और सकारात्मक सोच का उदाहरण कहा जा सकता है। शादी के बाद जितेंद्र hema malini खुशबू, मेरी आवाज़ सुनो, ज्योति, जस्टिस चौधरी, फर्ज और कानून, अपने अपने, हम तेरे आशिक हैं फिल्मों में नजर आए। वहीं उन्नीस सौ सतहत्तर में आई फिल्म किनारा में इस जोड़ी के साथ dharmendra नजर आए। hema malini ने तो इस फिल्म को नीरस और सुस्त बताया था। उन्होंने कहा था कि धर्म जी के साथ उनके रोमांटिक सीन और भी अच्छे हो सकते थे। उन्नीस सौ अस्सी में आई फिल्म द बर्निंग ट्रेन में भी dharmendra के साथ hema malini और जितेंद्र के साथ नीतू सिंह नजर आए। हालांकि ये फिल्म उस समय दर्शकों द्वारा पसंद नहीं की गई, लेकिन आज इस फिल्म को दर्शकों द्वारा बेहद पसंद किया जा रहा है। उन्नीस सौ बयासी में आई फिल्म सम्राट, इस फिल्म में भी जितेंद्र dharmendra और hema malini के साथ नजर आए। dharmendra और जितेंद्र की शानदार दोस्ती इस फिल्म में दिखाई गई है। हालांकि इस फिल्म में जितेंद्र के साथ जीनत अमान नजर आई। उन्नीस सौ सत्तासी में आई फिल्म जान हथेली पे, इस फिल्म में dharmendra hema malini की जोड़ी और जितेंद्र रेखा की जोड़ी नजर आई। कुल मिलाकर जितेंद्र और hema malini भले ही विवाह बंधन में नहीं बन सके, dharmendra ने भले ही shobha kapoor के साथ मिलकर जितेंद्र और hema malini की शादी को रुकवा दिया, लेकिन इन सब के बावजूद ये जितेंद्र की उदारता ही कही जाएगी कि इन सबको रियल लाइफ में भूलकर रियल लाइफ में ये सभी उसी उत्साह से काम करते नजर आए और एक दूसरे के साथ फिल्में बनाते रहे। बात की जाए इनके बच्चों की तो dharmendra hema malini की बेटी ईशा देओल के साथ jeetendra shobha kapoor के बेटे तुषार कपूर 2003 में आई फिल्म कुछ तो है में नजर आए। ये फिल्म jeetendra के प्रोडक्शन हाउस मोशन पिक्चर्स के बैनर तले बनी। इसका निर्माण jeetendra की बेटी एकता कपूर और पत्नी shobha kapoor ने किया। इसके अलावा उन्नीस सौ बयासी में आई hema malini के निर्देशन में बनी और hema malini के प्रोडक्शन हाउस की फिल्म दिल आशना है में jeetendra नजर आए। यह फिल्म शाहरुख खान और दिव्या भारती की डेब्यू फिल्म हो सकती थी, परंतु डिले हो जाने की वजह से इस जोड़ी की फिल्म दीवाना बाद में शुरू होने के बावजूद पहले बनकर तैयार हो गई और पहले रिलीज होकर शाहरुख और दिव्या भारती की डेब्यू फिल्म बनी। jeetendra और hema malini 26 दिसंबर 2008 को कलर्स टीवी पर आयोजित डांस के एक कार्यक्रम डांसिंग क्वीन में जज की भूमिका भी निभा चुके हैं। बात की जाए यदि jeetendra की पत्नी शोभा जी की, तो उन्होंने jeetendra और hema malini के फिल्मों में काम करने पर कभी कोई आपत्ति नहीं जताई, न ही dharmendra ने hema malini को jeetendra के साथ फिल्में करने से मना किया। ये सब कुछ आपसी विश्वास की बातें हैं। यही तो इन कलाकारों की कला है जो संदेश देती है, जीवन में बदलाव सिनेमा से लाओ। यदि हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके।